परिचय चात्रो, हाज हम जयव प्रद्दोकी की और इसके प्रक्रमों को जानेंगे क्या कोई शब्द जयव प्रद्दोकी की को परिभाशित कर सकता है? हाँ सेल सेर ये एक प्रद्दोकी की है जिसका उप्योग उत्पाधों को रूपांतरित करने और मानद जीवन हे तू, उन्हें उप्योगी बनाने के लिए किया जाता है। बहुत अच्छे! वे प्राक्रब क्या हैं, जिनने हम जेव प्रॉद्दुकिकी में शामिल करते हैं? सेर, इसमें कृत्रिम DNA का निर्माण शामिल है। सही कहा, DNA का क्यार्थ है? सेर, डी आक्सी रिबोन यू क्लिक अमल। सही कहा, तो आव इस पार्ट में हम जेव प्रॉद्दुकिकी के सिध्धान्त और प्राक्रबों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। उद्देश, इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। जेव प्रॉद्दुकिकी के सिध्धान्तों का वड़न करना, एक क्रित्रिम पुनर्योगच डियने अनु के निर्मान का वड़न करना, पुनर्योगच डियने प्रॉद्द्दुकिकी के साधनों का वड़न करना, डियने खंड के प्रतक्करण एवं विलिगन की चर्चा कर क्लोनिंग सम्भाहक का वाडन करना पुनर योगच डिने प्रध्धुकीकी के प्रकर्मों का वडन करना जय प्रध्धुकीकी के सिध्धान्त जय प्रोद्धुकी की एक तक्नीक है जिसमें उत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए या विशिष्ट उप्योग हेतू सुख्ष्म जीवों का विकास करने के लिए जीवों का उप्योग किया जाता है. आधोनिक जय प्रोद्दुकी की के विकास में निम्न दो तक्नीकों का योगदान है आनुवन्शिक इंजिनिरिंग, आनुवन्शिक पदार्थ की प्रक्रिती को बदलने की तक्नीक और या आनुवन्शिक पदार्थ को अन्य पर पोशी जीवों में प्रवेश करा कर इसके समलक्षणी में परिवर्दन करना जय प्रवद्धोकी की उत्पादों के निर्मान के लिए रोगाणों रहित दशाओं में केवल पांचेत सूक्षमों या कोशिकाओं की अधिक संक्या में व्रिध्धी और गुणन को सुगम बनानी की तक्नीक आनुवन्शिक इंजिनिरिंग के सिध्धान्तों का विकास संकरण उत्पादों में सुधार के लिए पादप्रजनन और जंदू प्रजनन में उप्योग की जाने वाली पारम परिक्विधी है इसमें प्राया वांचित जीन के साथ साथ अवांचित जीन का समावेश भी हो जाता है संकरण की कम्यों को दूर करने के लिए आनुवंशिक इंजिनिरिंग द्वारा पुनर योगज डियने विक्सित किया जा सकता है विजातिय डियने या क्रेत्रिम डियने से जुड़ा परपोशी डियने पुनर योगज डियने कहलाता है प्रतीक्रिती का मूल डियने का अनुक्रम है जिस स्थान पर प्रतीक्रितियन या एक गुण सूत्र प्लाजमिट या वाइरस पर शुरू होता है जिवाणूं प्लाजमिट तथा छोटे वाइरसों सहित छोटे डिने के लिए एकल मूल ही परियाप्त है बड़े डिने में अनेक मूल होते हैं और डिने प्रती कृतियन उन सभी मूलों पर शुरू होता है कृत्रिम पुनर योगज डिने अनू का निर्मान जब विजातिये डिने प्रती कृति के मूल से जुड़ा होता है तो परपोशी जीव में डिने प्रती कृति एवं गुनित हो सकते हैं यह डिने क्लोनिंग कहलाता है कृत्रिम पुनर योगज डिने का निर्मान प्लास्मिट अतिरिक्त गुंसूत्र डिने हैं जो एक जिवाणू से दूसरे जिवाणू तक जीन या डिने इस्थना रिते कर सकते हैं वे साल मोनेला टाइफी मूरियम के प्लाजमिट से प्रती जैविक प्रतिरोधी जीन को प्रती बंधन एंजाइम्स दौरा काट कर अलग करते हैं। प्रिथक जीन, डीने, लिगेज एंजाइम दौरा प्लाजमिट से जुड़ा हुआ था। ये पुनर योगज डीने पात्रे बनाता है जो प्रयोगशाला की दशाएं हैं। इस पुनर योगज डीने को साल मोनेला से काफी मिलते जुलते इशारी किया कोलाई जीवाणों में इस्थानांत रित किया जाता है। प्रति जैविक प्रतिरोधी जीन इकोलाई में प्रतिकृती बना सकते हैं और बहुपृतियां बनती हैं। ये जीन क्लोनिंग कहलाता है। जीव के अनुवंशिक रूपांतर में निम्न चरण होते हैं। वांचित जीन युक्त डिने की पहचान। जीनित जीन का परपूशी में इस्थानांतरण। इस्थानांतरित डिने को परपूशी में सरक्षित रखना तथा उसकी संदती में इस्थानांतरित करना है। पुनर योगज DNA तक्नी के साधन प्रतिबंधन एंजाइम प्रतिबंधन एंजाइम, नूकली एजज कहलाने वाले एंजाइमों के वर्ग बें आते हैं. ये एंजाइम DNA दूई कुंडलिनी को विशिष्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं. ये दो प्रकार के होते हैं. एंडो नूकलीज ये एंजाइम DNA के सिरों से निकलोटाइट को अलग करते हैं. एंडो नूकलीज ये DNA के भीतर विशिष्ट इस्थलों पर काड़ते हैं. ये एंजाइम DNA में पैलिनडोमिक नूकलीज टाइट अनुकरम के लाने वाले विशिष्ट अनुकरमों की पहचान करते हैं. पैलिनडोमिक नूकलीज ताईट अनुकरम ये ठ्शार युगम का अनुकरम हैं, जो पढ़ने के अभिविन्यास को सभान रखने वाले दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है निम्न अनुक्रमों को पाँच प्राइम से तीन प्राइम दिशा में या तीन प्राइम से पाँच प्राइम के दिशा में पढ़ने पर दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है पाँच प्राइम G A A T T C तीन प्राइम, तीन प्राइम C T T A A G पाँच प्राइम, प्रथम प्रति बंधन, एंडो नूकलियेज हिंड दो था. प्राइम सेल स्दी बंदन, एंडो ठोल था फ्राइम, भीन प्राइम, रिजयेज हिंड highest आधिशल प्राइम, भीन प्राइम, पूराब, टीन प्राइम, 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 ये MARY, प्राइम, व्रूधियर। ज़ तो प्रतिबंधन एंडो न्यूक्लियज एंजाइम की क्रियात्वारा पुनर योगज डिने के निर्माण में चरण कुछ जीवानों में प्रतिबंधन एंजाइम प्राकृतिक रूप से पाय जाते हैं और विशाणों के वृत्थ रक्षा तंद्र के रूप में कारे करते हैं का एक विशिष्ट अनुक्रम पाया जाता है प्रतिबंधन एंजाइम एको आरवन में निम्निक पहचान इस्थल होते हैं जी ए ए टी टी सी सी टी टी ए ए जी इसकार्थ है कि एको आरवन इस अनुक्रम में केवल जी और एक के बीच काटेगा चरण एक एको आरवन के लिए पहचान इस्थल युक्त डीने का एक खंड नीचे दिया गया है चरण दो एको आरवन डीने लड़ी को पहचान इस्थल पर काटता है जी और एक के बीच चरण तीन डीने लड़ी विखंडित हो जाती है इससे खुले निकलियोटाइट्स या चिपचपे छोर वाले डीने खंड उत्पन होते हैं अन्य प्रतिबंधन एंजाइम उधारन के लिए हिंड दो में सीध में काटता है और बंद निकलियोटाइट वाले डीने खंड उत्पन करता है ये खंड अनासंजी स्रे कहलाते हैं चिपचिपे सिरे और अनासंजी स्रे एक अन्य डीने एंजाइम लिगेज द्वारा बंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में आपस में जोड़े सकते हैं डीने लिगेज डीने की मरमद और प्रती कृतियन में शामिल होते हैं लिगेज का कारेबंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में DNA खंडों को पुना जोड़ना है DNA खंड चार युक्म रेखन का उप्योग करके आपस में जुड़ जाते हैं DNA के एक खंड के खुले नुक्लियो टाइट्स दूसरे DNA खंड के लिए चार युक्म द्वारा आकर्शित किये जाते हैं खंड एंजाइम DNA लिकेश द्वारा जुड़े होते हैं जो खंडों को उनकी शरकरा फास्वेट रिड़ पर जूड़ते हैं यदि DNA खंड अलग अलग सरोतों से है तो पुनर योजन DNA उत्पन होता है DNA का उत्पादन पुनर योगज DNA का उत्पादन प्रती बंधन एंजाइम E को प्रीज किक्रिया के परिड़ाम सरूप होता है और बंधन को निम्नलिकित आरेक में दर्शाया गया है एंजाइम दोनों DNA को समान आमाप पर काटता है उसके बाद दोनों DNA खंडों को चिपचिपे सिरों पर जोड़ा जा सकता है और इसके फलसरूप पुनर योगज DNA बनता है DNA खंड का प्रितक करण एवं विलकन DNA खंडों को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यानि विद्धुत करण संचरन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है विभिन आकार वाले अणों को सरंद्री, स्पंज जैसे मैट्रिक्स में अलग करने के लिए Electrophoresis में विद्ध धारा का उपयोग किया जाता है बड़े अड़ों की तुल्ला में छोटे अड़ों जेल रंदरों से बहुत आसानी से गती करते हैं फिल शाप्र जू सैंप्रुक और बिल साग्डेन ने अत्यदेक शुद्ध सबुद्रिय घास से बने एकारोज जेल का उपयोग करके DNA Electrophoresis टक्नीक विक्सित की है जेल को विद्ध प्रवाहित होने वाले लवन गिलियन से भरे टैंक में डुबोया जाता है पिपेट का उपयोग करके DNA प्रतिदर्ष को एकारोज जेल में बने स्थानों में लाता जाता है DNA प्रतिदर्ष रंग हीन होते हैं लेकिन शोत करता नीले रंग की ट्रेकिंग डाई मिलाते हैं इससे प्रतिदर्शुक को लादना और जेल से होकर DNA प्रवासन को आखों द्वारा देखना आसान हो जाता है DNA रीड में सिथ फास्वेट समू रणात्मक आविशित आक्सिजन लेकर DNA अड़ों को पूरी तरह से रणाविशित कर देते हैं विद्धारा में रणात्मक आविशित DNA, इलेक्ट्रोफोरिसिस कक्ष के धनात्मक ध्रव की ओर चले जाते हैं DNA अणूं एक रोज मैट्रिक्स के रंध्रों की रेप्टेशन, रेप्टाइल जैसे सप्र की तरहा की क्रियाद्वारा जेल से होकर इस्थानांत्रित होते हैं और अधिक दूर तक जाते हैं, इस तरह DNA खंड एक एक रोज जेल में आमाप अनुसार अलग-अलग किये जा सकते हैं क्लोनिक संभाहक एक DNA अणू जो विजातिये DNA को एक परपोशी की कोशिका में ले जाता है, जीवाणू कोशिका के भीतर प्रतिकृती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्न करता है और विजातिये DNA क्लोनिक संभाहक गहलाता है क्लोनिंग सम्वाहक प्रतिबंधन एंचाइमों के लिए अगले महतपून साधन है सामानने क्लोनिंग सम्वाहक प्लाजमिट और जीवान भुजी है एक सम्वाहक में क्लोनिंग को आसान करने के लिए निम्न विशेशताओं की आविशक्ता होती है प्रती कृतियन की उत्पत्ति यानी मूल यह एक अनुक्रम है जहाँ से प्रती कृतियन की शुरुवात होती है और DNA का कोई भी टुकड़ा जब इस अनुक्रम से जुड़ जाता है तो अगली कोशिकाउं में प्रती कृतियन कर सकता है वरण योग के चिन्हक मूल ओरी के साथ समवाह को वरण योग के चिन्हक की भी आविशक्ता होती है जो रुपान तर्जों और अरुपान तर्जों की पहचान करने में सहायता करते हैं उधारन के लिए एमपिसिलेन, क्लोरेमफेनिकॉल, टेट्रसाइकलिनादी जैसे प्रती जहविकों के प्रती प्रतिरोध क्रोडित करने वाले जीनों का वरण योगे चिन्हकों के रूप में उप्योग किया जाता है रुपान तर्ण ये एक प्रक्रिया है जिसके दोरा एक डिने खंड को परपोशी जीवाणों में प्रवेश कराय जाता है क्लोनिंग संभाहक क्लोनिंग स्थल ये वे स्थल है जहां पर विजाती ये टिये ने जुड़ता है निवेशी निश्क्रियेटा प्रति जैविक प्रति रोथी जीन का उप्योग करके पुनर योगजों का चयन करना एक जटिल प्रक्रिया है इसलिए एक वैकल्पिक विधी विक्सित की गई है इसमें रुपान तरजों, पुनर्योग्जों और आपुनर्योग्जों की पहचान क्रियाधार की उपस्तिती में रंग उत्पन करने की उनकी शमता के आधार पर की जाती है इसमें एक पुनर योगज डीने को एक लेक्टो साइजिस एंजाइम के अनुक्रम में प्रवेश कराय जाता है, जिसके भल सरूप एंजाइम निश्क्रिये हो जाते हैं और इसे निवेशी निश्क्रियता कहते हैं। इसलिए इस प्रकार के जीवाणों द्वारा नीला रंग नहीं प्रदान किया जाएगा, आप उनर योगज नीला रंग प्रदान करेंगे। इस T DNA कहलाने वाले DNA का खंड इस्थानांतरित करता है, और पौधों की कोशिकाओं को ट्यूमर अर्बुद में रुपांतरित कर देता है, और अर्बुद कोशिकाएं रोग जनक के लिए सरूरी रसायनों का उत्पादन करती हैं। अब इस जीवानों के T I plasmid का उप्योग अपनी अभिरुची के जीन को अनेक पौधों में इस्थानांतरित करने के लिए किया जा सकता है। जनतों में पश्च विशाणूं परपोशी कोशिकाओं को संबंधित कोशिकाओं में रुपांतरित करने के लिए अपने DNA को परपोशी कोशिकां में इस्थानांतरित कर सकता है। इसलिए पश्च विशाणूं का एक समवाहक की रूप में उप्योग किया जाता है। यदि हानेकारक DNA को अभिरुची के जीन द्वारा बदला जा सकता है। सक्षम आति थे यानि पुनर योगज DNA के साथ रुपांतरण हे तू। DNA जल रागी अड़ों होते हैं। इसलिए इसे कोशिका जिल्ली से होकर गुजारने के लिए कोशिका को केल्शियम जैसे दूई संयोजन धनायन की विशिष्ट सांद्रता के साथ संसाधित किया जाता है। ऐसी कोशिकाओं को पहले पुनर योगज DNA के साथ बर्फ पर रखा जाता है। तब पुनर योगज DNA को उन कोशिकाओं में बल पूर्वक प्रवेश कराया जाता है। इसके बाद उन्हें थोड़े समय के लिए 42 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है। और पुनर इसे वापस बर्फ पर रखा जाता है। विजाती ये DNA को प्रवेश कराने की अन्यविधियां सूख्ष्म अंतक्षिपन और बायोलिस्टिक या जीनकन है। पुनर योगज के प्राक्रम पुनर योगज DNA तक्नीक में अनेक चरण शामिल होते हैं। जैसे अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रतक्करन DNA को विशिष्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन पर पोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रवाह संसाधन अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रतक्करन प्रती बंधन एंजाइम की क्रिया के लिए DNA को शुद्ध रूप में प्राप्त किया जाहिए ये लाइसोजाइम, सेलिलोईज, काइटिनेज जैसे एंजाइमों से जीवाणों कोशिकाओं को संसाधित करके किया जाता है DNA हिस्टोन, प्रोटीन और आरेने के साथ गुंधे रहते हैं आरेने को रिबान यूकलेज से उपचारित करके जबकि प्रोटीन को प्रोटी एस से उपचारित करके अलग किया जाता है अन्ने अणुओं को उचित उपचार द्वारा अलग किया जाता है और अनंत गुत्वा दुरुद्ध शीतित एथेनॉल मिलाने से शोधिद DNA अवक्षिपिद हो जाता है DNA को विशिस्ट स्थलों पर काटना शोधिद अड़ों को इस्टतम परिस्थितिों में रखने पर प्रती बंधन एंजाइम का उपियोग किया जाता है पाचन एक रोज जेल इलेक्टो फोरिसिस का उपियोग किया जाता है पुुनर योक जगज dna तैयार करने के लिए सुरोत dna से काटा गया अभिरुची का जीन तथा खाली जगह के साथ कटे हुए सम्वाहक को मिश्रित किया जाता है और लिकेज मिलाया जाता है पुनर योकेज dna प्रोद्वगिकी के प्रक्रम PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्धन पॉलिम्रेज श्रिंखला अभिक्रिया यानी PCR विशिष्ट DNA अनुक्रमों का घातांग की प्रवर्धन प्रतान करती है PCR के लिए आवशक है DNA टेंपलेट कोई भी स्रोत जिसमें एक या अधिक लक्षित DNA अणु होते हैं प्रवर्धित किये जाते हैं उपक्रमक समान G-C सामगरी के साथ साथ लगभग 10-18 निकलियोटाइट के रसाइनिक संशलेशित अल्प निकलोटाइट का युग्म उपक्रमकों के रूप में कारे करता है जो एक दूसरे के प्रती सीधे DNA संशलेशित करते हैं एंजाइम, सामाने रूप से उपयोग किये जाने वाले दो एंजाइम हैं टैक पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज ये 95 डिग्री सेल्सियस पर 1-2 मिनट तक बचे रह सकते हैं इस तकनीक में 3 चरण शामिल हैं एक विक्रिती करण, लक्षित DNA का गलन दूई लड़िये DNA से इसकी पूरक लड़ियों को प्रथक करने के लिए उच्च तापमान यानी 15 सिकन के लिए 95 डिग्री सेल्सियस का उपयोग करके इसे विक्रित किया जाता है DNA संशलेशन के लिए प्रतेक प्रथक एक लड़िये DNA टेंफलेट के रूप में कारी करता है दो उपक्रमक तापनुशीलन विक्रित DNA लड़ियों के लिए दो अल्प निकलियोटाइड उपक्रमों को का तापनुशीलन अतरिक्त उपक्रमक मिलाकर और 60 सेकंड के लिए लगभग 68 डिग्री सेल्सियस तापमान कम करके किया जा सकता है उपक्रमक हाइडोजन बंध बनाते हैं जो DNA अनुक्रम के दोनों सिरों पर DNA का तापनुशीलन करता है तीन उपक्रमकों का विस्तार बहुलकी करन DNA पॉलिमरेज उपक्रमकों को बढ़ाने के लिए उपक्रमक की बहुली की करन प्रक्रिया की शिरुवात करता है जिसके परिणाम सोरूप लक्षित DNA अनुक्रम की प्रतियों का संशलेशन होता है उप्योग किये जाने वाले दो एंजाइम टेक, पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज है पुनर योगज DNA प्रद्योगी की के प्राक्रम परपोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन यदि पुनर योगज DNA को जिसमें प्रती जैविक एंपिसलेन प्रतिरोधी जीन इस्थित होता है ये कोलाई कोशिकाओं में इस्थानांत्रित किया जाता है तो परपोशी कोशिका एंपिसलिन प्रतिरोधी कोशिकाओं में रुपांतरित हो जाती है। इस स्थिति में एंपिसलिन प्रतिरोधी जीन वरण योग के चिनह कहलाता है। बाहरी जीन उत्पाद प्राप्ट करना विजातिय डिये ने जीन अभिव्यक्ति द्वारा वांचित प्रोटीन उत्पाद करने के लिए प्राया गुनित हो जाता है. जब प्रोटीन कूट लेखन जीन की किसी विशमजाद पर पोशी में अभिव्यक्ति होता है तो इसे पुनर योगज प्रोटीन कहते हैं. अधिक बात्रा में उत्पादों को उत्पन करने के लिए 100-1000 लीटर आयतन वाले बायो रियक्टर का उप्योग किया जाता है. बायो रियक्टर वृध्धी परस्थितियों यानि तापान, पीच, क्रियाधार, लवन, विटामिन, ऑक्सीजन का उप्योग करके वांचित उत्पाद प्राप्त करने के लिए अनुकूल तम परिस्थितियां प्रदान करता है. प्राया विलोडन प्रकार के बायो रियक्टर का उप्योग किया जाता है जो समानिता बेलनाकार होते हैं या जिनके आधार घुमाओदार होते हैं. विलोडक बायो रियक्टर में आक्सीजन उप्लग्धता वा उसके मिश्रण का काम करते हैं. विकल्पता हवा पुलबले के रूप में बायो रियक्टर में भेजी जा सकती है. एक बायो रियक्टर में निम्न घटक होते हैं एक प्रक्षोभग तंत्र, ओक्सीजन प्रदाय तंत्र, जाग नियंत्रन तंत्र, तापक्रम नियंत्रन तंत्र, पीच नियंत्रन तंत्र और प्रतिचयन प्रद्वार. पुनर योगज डिने प्रद्योकी की के प्राक्रम अनुप्रवाह संसाधन इसमें प्रथक करण वाश्योधन शामिल है इसे सामवहिक रूप से अनुप्रवाह संसाधन कहते हैं औशदी के मामले में ऐसे संरूपन को जो किसी ये परीक्षन से गुजारते हैं अनुप्रवाह संसाधन प्रत्यक उत्पात के लिए भिन भिन होता है क्या आप जानते हैं आनुवंशिक रोगों से नवजाद शिश्यों की वृत्यों के बारे में पहले से डॉक्टरों को ये पता किस के लिए कौन दोशी है चल जाता है अब वैग्यानिकों ने नियमित चिकिसा दिखभाल के लिए जीन मैपिंग के करीब पहुँचकर एक सब्ता के बजाए कुछी दिनों में उन शिश्यों के डिने के कुछ लेखन का एक तरीका खोज लिया है सिर्फ पचास घंटों में हम नवजाश शिश्यों के जीनों का विकोडन और व्याख्या कर सकते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में तोहराएं जयव प्रोध्दुकी की एक तकनीक है जिसमे उत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए या विशिस्ट उप्योग हे तो सूख्ष में जीवों का विकास करने के लिए जीवों का उप्योग किया जाता है संकरण की कम्यों को दूर करने के लिए अनुवंशिक इंजिनिरिंग द्वारा पुनर योगज DNA विक्सित किया जा सकता है जब विजातिय DNA प्रतिकृती के मूल से जुड़ा होता है तो परपोशी जीव में DNA प्रतिकृती वागुनित हो सकते हैं ये DNA क्लोनिंग कहलाता है प्रति जैविक प्रतिरोधी जीन इकृती कृती बना सकते हैं और बहु प्रतियां बनती हैं ये जीन क्लोनिंग कहलाता है प्रति बंधन एंजाइम DNA दुई कुंडलिनी को विशिस्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं पुनर योगज DNA प्रति बंधन एंजाइम को पुनर योगज DNA प्रति बंधन एंजाइम ECO-R1 और बंधन की क्रियाद्वारा उत्पन्ने किये जा सकते हैं DNA खंडों को जेल इलेक्ट्रोफॉरेसिस यानि वेदुध कन संचलन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है एक DNA अणूं जो विजातिय DNA को एक परपोशी की कोशिका में ले जाता है जीवानों कोशिका के भीतर प्रतिक्रिती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्न करता है और विजातिय DNA क्लोनिंग सवहग गहलाता है पुनर योगज DNA तक्नीक में अनेक चरण शामिल होते हैं अनुवन्शिक पदार्थ का प्रथक करण अनुवन्शिक पदार्थ यानि DNA का प्रथक करण DNA को विशिष्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन परपोशिक कोश का जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रव संसाधन